हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल BIOLOGY MENTOR में। एनसीईआरटी बायोलॉजी हिंदी मीडियम कक्षा बारह अध्याय दो, पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, इसके विषय में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। अगर पिछले चार भाग आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। तो आज इस अध्याय का पांचवा भाग हम लोग शुरू करेंगे। तो आइए आज के इस भाग की शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक परागण या Pollination से। इस टॉपिक को समझने से पहले थोड़ा सा पिछले लेक्चर को रिवाइज करना चाहूँगा। हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था मेल गैमेटोफाइट परागकण के विषय में, जिसमें हमने पढ़ा कि इसमें दो कोशिकाएं अर्थात कायिक कोशिका, जनन कोशिका या परागकण में तीन कोशिकाएं, कायिक कोशिका और दो नर युग्मक हो सकते हैं और एक प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा ढका रह सकता है। इसके बाहर जो इंटाइन होता है वो सेलुलोज और पेक्टिन का बना होता है और इस इंटाइन के भी बाहर एक एक्साइन होता है जो कि स्पोरोपोलिन का बना होता है और दूसरे और इसे हम मेल गैमेटोफाइट कहते हैं। और इसके अंदर यहाँ पर अंदर की तरफ मेल गैमीट्स प्रेजेंट, दो मेल गैमीट प्रेजेंट रहते हैं एक परागकण के अंदर। अब दूसरा जो फीमेल गैमेटोफाइट था, एम्ब्रियोसेक था, इसके अंदर हमने पढ़ा आठ केंद्रक या सात कोशिकाएं पढ़ा। एक साइड को ये दो सिनर्जिड्स, यहाँ पर एग, बीच में ध्रुवीय केंद्रक और जो दो दूसरी साइड को ये तीन प्रतिमुखी कोशिकाएं या एंटीपोडल सेल्स, इसके विषय हमने पढ़ा था। और यहाँ पर ये क्या है, फीमेल गैमीट है और इस पूरी संरचना को हमने क्या कहा, एम्ब्रियोसेक या फीमेल गैमेटोफाइट। तो जो मेल गैमीट और फीमेल गैमीट है, दोनों के दोनों क्या हैं, दोनों के दोनों हैं नॉन मोटाइल, दोनों के दोनों नॉन मोटाइल हैं। तो निषेचन क्रिया को संभव करने के लिए दोनों का ही पास में आना जरूरी है। दोनों को ही पास में लाने के लिए एक प्रक्रिया होती है जिसे हम क्या कहते हैं, परागण या Pollination कहते हैं। तो आज परागण या Pollination के विषय में हम लोग पढ़ेंगे। पौधों में परागकण या पॉलन ग्रेन्स का परागकोश से उसी प्रजाति के पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण परागण या Pollination कहलाएगा। अर्थात किसी भी पुष्प के परागकोश से परागकण निकलते हैं, उसी पौधे के उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर या उस पौधे के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर या उसी प्रजाति के किसी दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर अगर पहुंचते हैं तो उस प्रक्रिया को हम परागण कहते हैं। अर्थात transfer of pollen grains from anther to the stigma is known as Pollination. परागण के प्रकार, तो परागण इस स्थिति के आधार पर कितने प्रकार के हो सकते हैं, दो प्रकार के, स्वपरागण या Self Pollination, पर परागण या Cross Pollination. तो आज हम लोग एक डायग्राम की सहायता से पहले इसको समझते हैं।
जो स्वपरागण होगा वो दो तरह से हो सकता है, ऑटोगेमी और जीटोनोगेमी। ऑटोगेमी में क्या होगा, ये एक पुष्प है, एक पुष्प के परागकोश से परागण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर अगर पहुंचता है तो उसे हम ऑटोगेमी कहेंगे या स्वयुग्मन कहते हैं। और ये स्थिति क्या हो सकती है कि एक ही पौधा लेकिन पुष्प दो अलग अलग हैं, एक पौधा है और पुष्प दो हैं। एक तो ये पुष्प हो गया आपका, मान के चले कि इसके परागकोश से परागण आ रहे हैं और उसी पौधे के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जा रहे हैं। इस प्रक्रिया को भी हम क्या कहेंगे, स्वपरागण ही कहेंगे। लेकिन स्वपरागण का प्रकार ये क्या हो गया, जीटोनोगेमी या सजात पुष्पी परागण। तीसरी प्रक्रिया क्या हो सकती है कि पौधे दो हैं, ए और बी दो प्लांट हैं, ए प्लांट के परागकोश से परागण निकले और बी प्लांट के पुष्प के वर्तिकाग्र पर गए, तो इसको हम क्रॉस Pollination, जेनोगेमी या पर परागण की क्रिया कहेंगे। तो एक एक करके एक बार इनको समझते हैं। स्वपरागण या सेल्फ Pollination. स्वपरागण में एक पुष्प के परागकोश से परागकण उसी पुष्प अथवा उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं, तो यह दो प्रकार से हो सकता है। नंबर पहला स्वयुग्मन या ऑटोगेमी। ऑटोगेमी में अभी हमने पढ़ा एक पुष्प के परागकोश परागकोश से परागण निकलते हैं और उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर अगर पहुंचते तो उसे स्वयुग्मन या ऑटोगेमी कहते हैं। और दूसरा जो जीटोनोगेमी या सजात पुष्पी परागण हुआ वो क्या है, जब एक पुष्प के परागकण परागकोश से निकलते हैं और उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाते हैं तो उसे हम सजात पुष्पी परागण या जीटोनोगेमी कहते हैं। अब जो जीटोनोगेमी और ऑटोगेमी वो हो रहा है एक ही पौधे में, इसीलिए जो जीटोनोगेमी या सजात पुष्पी परागण होगा क्रियात्मक रूप से ये क्या होगा, पर परागण की तरह है, अर्थात इस पे दो अलग अलग पुष्प हैं, दोनों के बीच में क्या हो रहा है, पर परागण की, दोनों के पुष्पों के बीच में परागण की क्रिया हो रही है। इस तरह से पराग पर परागण की तरह ही है, इसीलिए इसको क्या कह रहे हैं, क्रियात्मक रूप से क्या है ये पर परागण की तरह ही होता है। लेकिन आनुवंशिक रूप से ये स्वपरागण है। स्वपरागण में क्या होता है कि एक ही पौधे में हो रहा है, अर्थात आनुवंशिक पदार्थ में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, इसीलिए आनुवंशिक रूप से क्या है, स्वपरागण है। अब हम दूसरा प्रकार हम देखते हैं परागण का, पर परागण। लेकिन उससे पहले हम लोग स्वपरागण को बढ़ावा देने वाले युक्ति के विषय में पढ़ेंगे, अर्थात ऐसे प्रकृति के द्वारा ऐसी DEVICES तैयार की गई या ऐसी युक्तियां तैयार की गई जो कि स्वपरागण को बढ़ावा देती हैं। नंबर पहला द्विलिंगिता या बायसेक्सुअलिटी। द्विलिंगी पुष्प किसे कहते हैं, जिन पुष्पों में दोनों ही जननांग एक पुष्प में प्रेजेंट होते हैं उसे हम द्विलिंगी पुष्प कहते हैं। अगर एक पुष्प में नर और मादा दोनों ही प्रकार के जनन अंग हैं तो जाहिर सी बात है उसमें स्वपरागण के अवसर बढ़ जाएंगे। दूसरा क्या है, समकालिकता या सहपक्वता या होमोगेमी, अर्थात जब परागकोश और वर्तिकाग्र एक समय में साथ साथ ही परिपक्व होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, समकालिकता, सहपक्वता या होमोगेमी कहते हैं। अगर साथ साथ परिपक्व होते हैं तो इसमें भी स्वपरागण के अवसर बढ़ जाते हैं।
तीसरा है अनुन्मील्य परागणता या क्लिस्टोगेमी, अर्थात कुछ पुष्प, कुछ पौधों में ऐसे पुष्प भी होते हैं जो कि कभी अनावृत, मतलब कभी आवृत नहीं होते, कभी खुलते नहीं, ठीक है, कभी खुलते नहीं या खिलते नहीं है, हमेशा ढके हुए रहते हैं। इसीलिए इन्हें हम क्या कहते हैं, अनुन्मील्य पुष्प या cleistogamous flower कहते हैं। ये हमेशा द्विलिंगी ही होते हैं। तो पुष्पों के बंद अवस्था में ही इसके परागकोश के परिपक्व होने के बाद वो फटेगा और उससे परागकण निकलेंगे और वो कहाँ आ जाएगा, वर्तिकाग्र पर चले जाएगा और जिससे कि स्वपरागण की क्रिया संपन्न हो जाएगी। उदाहरण के लिए वायोला, ऑक्जेलिस, कनकौवा और मूंगफली। उसके बाद इसको एक डायग्राम की सहायता से भी हम लोग समझते हैं। यहाँ पर ये देखिए, अनुन्मील्य परागणे पुष्प अर्थात ऐसा पुष्प जो कभी खिलता नहीं है, अर्थात हमेशा बंद अवस्था, परिपक्व होने के बाद भी ये बंद अवस्था में रहता है, कली अवस्था में रहता है। ऐसे पुष्प क्या कहलाएंगे, अनुन्मील्य पुष्प कहलाएंगे। इनमें हमेशा स्वपरागण ही होगा और ये द्विलिंगी पुष्प होते हैं। ऐसे इन पौधों में कुछ पुष्प जो जमीन के बाहर लगे होंगे उन्हें हम उन्मील परागणी पुष्प कहते हैं, अर्थात चेस्मोगेमस फ्लावर। ये ऐसे फ्लावर होते हैं, इसमें स्वपरागण भी हो सकता है और परपरागण भी हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं स्वपरागण के लाभ। नंबर पहला, स्वपरागित पुष्पों को परागण के लिए दूसरे पुष्प पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। जो स्वपरागित पुष्प होते हैं उसी पुष्प, एक ही पुष्प के बाद नर जनन अंग भी मौजूद है और मादा जनन अंग भी मौजूद है, इसीलिए उसे परागण क्रिया को संपन्न करने के लिए किसी दूसरे पुष्प पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। स्वपरागण में अधिक परागकणों की आवश्यकता नहीं होती। ये इसलिए नहीं होती है क्योंकि अगर परपरागण होता तो ये देखा जाता कि एक पुष्प के परागकण को कौन ला रहा है, वायु ला रही है, जल ला रहा है, या कोई जैसे कीट या कोई मधुमक्खी या कोई पक्षी ला रहा है। लेकिन यहाँ पर स्वपरागण हो रहा है तो स्वयं ही एक पुष्प के परागण उसी के ऊपर गिर सकते हैं आसानी के साथ, इसीलिए यहाँ पर अधिक परागकणों की आवश्यकता नहीं होती है। पादपों में शुद्ध वंशक्रम बना रहता है, अर्थात क्योंकि हम देखते हैं कि जो स्वपरागण होता है आनुवंशिक रूप से क्या है कि आ, बिल्कुल सेम टाइप की चीज़ें, अर्थात जो नया जो पौधा बनेगा, नया जो बीज बनेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, वो क्लोन की तरह बन रहा है एक तरह से देखा जाए। इसीलिए जो नया पौधा बनेगा उसमें शुद्ध वंशक्रम बना रहता है। पुष्प को मकरंद स्रावित करने की आवश्यकता नहीं होती है। जो परपरागित पुष्प होते हैं उनमें दूसरे कीट पतंगों को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए उनका एक भोजन के रूप में उनके लिए एक मकरंद भी बनाना पड़ता है, अर्थात नेक्टर बनाना पड़ता है। लेकिन स्वपरागण में कोई भी बाहरी एजेंट इन्वॉल्व नहीं होता है, इसीलिए नेक्टर या मकरंद बनाने की आवश्यकता पौधे को नहीं होती, जिससे कि ऊर्जा की भी बचत होती है।
लेकिन स्वपरागण से कुछ हानियां भी होती हैं। नंबर पहला, बीजों में संकर ओज के गुण कम होते हैं। अर्थात संकर का मतलब होता है कि जो दो अलग अलग प्रकार के जब गुण मिश्रित होते हैं उसे हम संकर बीज कहते हैं। तो संकर से क्या मतलब है कि अलग अलग जो दो अलग अलग प्रकार के जो गुण होंगे वो इसमें उपस्थित ही नहीं होगा, अर्थात बीजों में कोई भी संकर ओज का गुण उपस्थित नहीं होगा। पादप विकास की संभावनाएं कम होती है क्योंकि विभिन्नताएं नहीं होंगी। अगर एक ही पौधे के आ, एक ही पौधे के पुष्पों में स्वपरागण की क्रिया होती है तो उनमें कुछ भी विभिन्नताएं नहीं जाएंगी अगली पीढ़ी में, इसीलिए विकास की संभावनाएं नहीं होंगी। पादपों में उत्पादकता भी कम हो जाएगी। तो पादपों में उत्पादकता भी कम होती है स्वपरागण से। अगला है अंतः प्रजनन अवसादन होता है तथा बीज कमजोर होते हैं। पहले अंतः प्रजनन या इनब्रीडिंग, अर्थात जो क्लोजली रिलेटेड जो इंडिविजुअल होते हैं, अर्थात बहुत बहुत आनुवंशिक रूप से बहुत समानता रखने वाले जो जीव होंगे उनमें अगर प्रजनन होगा तो उसे हम इनब्रीडिंग या अंतः प्रजनन कहेंगे। लगातार अंतः प्रजनन होने से उनमें प्रजनन की क्षमता भी कम हो जाती है और उनके बीज भी बहुत ज़्यादा प्रबल नहीं होंगे या अच्छे नहीं होते हैं, कमज़ोर बीज हो जाते हैं, उनमें पैदावार कमज़ोर हो जाती है। तो इसी इन्हीं चीज़ों को हम मिला के क्या कह सकते हैं, इन्हीं को क्या कहते हैं, अंतः प्रजनन अवसादन कहते हैं। नई किस्मों का विकास नहीं होता है। अब जो दूसरा प्रकार है परागण का, पर परागण, क्रॉस Pollination या जेनोगेमी। हमने अभी तक पढ़ा कि स्वपरागण में एक ही पौधे में परागण की क्रिया होती है। इसमें क्या होता है कि एक पौधे का पुष्प ये, ये दूसरे पौधे का पुष्प है, एक पौधे के पुष्प के पराग कोश से परागण निकलेंगे, उसी प्रजाति के किसी दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाएगा, तो इसे हम क्या कहेंगे, जेनोगेमी, क्रॉस Pollination या पर परागण कहेंगे। तो इस तरह से देखा जाए तो इनमें क्या क्या होगा कि जो नया बीज के द्वारा जो नया पौधा बनेगा उसमें विभिन्नताएं निश्चित रूप से जाएंगी। और परपरागण को बढ़ावा देने के लिए पौधे में प्रकृति के द्वारा कुछ युक्तियां विकसित की गई हैं, जो कि क्या करते हैं, जो कि स्वपरागण को भी कम करेंगे, स्वपरागण को भी हतोत्साहित करेंगी और परपरागण को बढ़ावा देंगी। तो एग्जाम में ऐसे भी पूछा जाएगा कि स्वपरागण को कम करने के लिए कौन कौन सी युक्तियां पौधों में विकसित होती है, तब भी आपको आंसर यही लिखना है, बहिः प्रजनन युक्तियां या Out Breeding Devices. या कभी कभी ये आ सकता है कि Out Breeding Devices या बहिः प्रजनन युक्तियां क्या हैं, या ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो पर परागण क्रिया है या पर परागण की प्रक्रिया है उसको बढ़ावा देने के लिए प्रकृति के द्वारा पौधों को कौन कौन सी युक्तियां प्रदान की गई हैं। तो बहिः प्रजनन युक्तियां निरंतर स्वपरागण के फलस्वरूप प्रजनन में प्रजनन में अंतः प्रजनन अवसादन या इनब्रीडिंग डिप्रेशन होता है। अर्थात जब लगातार स्वप्रजनन होगा, अर्थात लगातार जब स्वपरागण होगा, उसकी वजह से जो नए पौधे बनेंगे उसमें कुछ भी भिन्नताएं प्रकट नहीं होंगी, जिसकी वजह से आ, उसके बीज कमज़ोर होंगे, पैदावार कमज़ोर कम होगी या प्रजनन की क्षमता धीरे धीरे कम होने लगती है। तो जो ये कमियां होती हैं तो इनको क्या कहते हैं सम्मिलित रूप से अंतः प्रजनन अवसादन, इनब्रीडिंग डिप्रेशन। तो इसको इनब्रीडिंग डिप्रेशन को कम करने के लिए या स्वपरागण को भी कम करने के लिए या हतोत्साहित करने के लिए पौधों में जो युक्तियाँ उपस्थित होती हैं, जो युक्तियाँ पाई जाती हैं जो कि परपरागण को बढ़ावा दे सके, तो उनको क्या कहते हैं, बहिः प्रजनन युक्तियाँ या Out Breeding Devices कहते हैं। अब Out Breeding Devices क्या है, नंबर पहला है एकलिंगिता या यूनिसेक्सुअलिटी। कुछ प्लांट्स जैसे कि पपीता और खजूर, इनमें क्या होता है कि दो अलग अलग पौधे होते हैं, एक पौधे में नर पुष्प लगते हैं और दूसरे पौधे में मादा पुष्प लगते हैं। क्योंकि अलग अलग पौधे में अलग अलग पुष्प लग रहे हैं तो किसी स्थिति में इसमें स्वपरागण तो नहीं हो सकता है, स्वपरागण इसमें नहीं होगा। और ऐसे पौधे जिनमें एक पौधा नर पुष्प वाला, दूसरा पौधा मादा पुष्प वाला, इन्हें हम डायोशियस प्लांट कहते हैं या एक लिंगाश्री पौधे कहते हैं। तो एक लिंगाश्री जो पौधे होते हैं वो किसको बढ़ावा देंगे, वह परपरागण को बढ़ावा देंगे। एक इसी तरह से इसमें ऑटोगेमी और जीटोगेमी नहीं होगी, अर्थात इसमें क्या होगी, Cross Pollination होगा। और दूसरी चीज़ है इसमें जैसे कि कद्दू वाले फैमिली में, उसमें क्या होता है कि एक पौधे का एक शाखा में मेल फ्लावर लगेगा, दूसरी शाखा में फीमेल फ्लावर। इसमें एक पुष्प में से उसी पुष्प में परागण की क्रिया तो नहीं हो सकती, लेकिन एक पुष्प के पराग कोश से परागण निकलेंगे, उसी पौधे के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाएंगे तो स्वपरागण ही है एक तरह से। ये तो ऑटोगेमी तो नहीं है, लेकिन ये जीटोनोगेमी है। अर्थात ऐसे पौधे मोनोशियस जो इसको क्या कहेंगे, मोनोशियस प्लांट कहेंगे, ठीक है। तो इन पौधों में ऑटोगेमी तो नहीं होगी, लेकिन जीटोनोगेमी को हम नहीं रोक सकते हैं। और दूसरा जो प्रकार है वो है भिन्न काल पक्वता। इसमें दो करिए इसको, भिन्न काल पक्वता या डाइकोगेमी, अर्थात कुछ पौधों में परागकोश और वर्तिकाग्र एक समय पर परिपक्व नहीं होते हैं, एक समय पर परिपक्व नहीं होते। अगर परागकोश अभी परिपक्व है, ठीक है, जैसे यहाँ पर ये एक परागकोश है, ठीक है, एक परागकोश परिपक्व और इसमें परागकण बन गए, लेकिन यहाँ पर क्या है स्थिति कि जो इसका वर्तिकाग्र है, वर्तिकाग्र इसको ग्रहण करने लायक नहीं बना है, तो किसी स्थिति में भी स्वपरागण नहीं होगा। ये अगर एक ही पौधा है, किसी स्थिति में भी स्वपरागण नहीं होगा। इसी तरह से क्या हो सकता है कि दूसरी स्थिति क्या हो सकती है कि एक पौधे का वर्तिकाग्र पूर्ण रूप से परिपक्व है, ये पूर्ण रूप से परिपक्व है, लेकिन इसका वर्ति इसका पराग कोश अभी परिपक्व नहीं है, तब भी इसमें स्वपरागण नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें पर परागण के चांसेस हो जाएंगे।
तो ये दो तरह से हो सकता है। नंबर पहला पुंपूर्वता या प्रोटेंड्री और दूसरा स्त्री पूर्वता या प्रोटोगाइनी। नंबर पहला है पुंपूर्वता या प्रोटेंड्री। इसमें परागकण वर्तिकाग्र के ग्राह्य होने से पहले ही परिपक्व हो जाता है। जैसे कि नाम से आ रहा पुम, मतलब नाम से आ रहा पुंकेसर नाम से, अपूर्वता मीन्स अर्थात नर जनन अंग के परागकोश से परागण पहले ही परिपक्व है, लेकिन उसी पुष्प का मादा जनन अंग अर्थात वर्तिकाग्र परिपक्व नहीं है, तो स्वपरागण किसी भी कीमत पे नहीं होगा। और ये स्थिति किसको बढ़ाएगी? परपरागण को। उदाहरण के लिए सूरजमुखी। दूसरी स्थिति क्या हो सकती है कि जो स्त्री पूर्वता में अर्थात इसमें वर्तिकाग्र परिपक्व हो गया है, पूर्ण रूप से वो ग्रहण कर सकता है परागणों को और वहां पर उसकी वृद्धि कर सकता है, लेकिन यहाँ पर परागण नहीं बनेंगे तो भी स्वपरागण नहीं होगा, अर्थात ये किसको बढ़ावा करेगा? परपरागण को। उदाहरण के लिए मिराबिलिस। उसके बाद जो तीसरा प्रकार है स्व असंगतता या सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। यह एक प्रकार की आनुवंशिक प्रक्रिया है जो अंतः प्रजनन को रोकने का कार्य करता है। अंतः प्रजनन का जैसे उदाहरण के लिए ये एक वर्तिकाग्र है, ठीक है, और ये दूसरा इसमें हमने बना दिया एक, इसी एक ही पुष्प के परागकोश से परागण निकला और उसकी वर्तिकाग्र पे जाएगा, तो ये वर्तिकाग्र पहचान लेगा कि भाई ये तो सेम टाइप का ही इसमें आनुवंशिक पदार्थ ही है, तो ये इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, अर्थात इसको इग्नोर करेगा, जिसकी वजह से इस परागकण का अब आगे का परिपक्व नहीं होगा, इसमें परागनली नहीं बनेगी, पोलन ट्यूब नहीं बनेगी, अर्थात इसका विकास अवरुद्ध हो जाएगा पूर्ण रूप से। क्यों? क्योंकि जो पिस्टिल होगा, जो वर्तिकाग्र, इसमें पहचानने की क्षमता है, इसमें एक केमिकल सिग्नल के द्वारा ये पहचान लेगा कि ये सेम टाइप का आनुवंशिक पदार्थ वाला एक ही पौधे का जो परागकण जाएगा तो उसको पहचान लेगा, ये इसको वृद्धि नहीं करवाएगा। इसी समय ये भी हो सकता है किसी दूसरे पौधे के पुष्प से परागकण आ जाए, ठीक है, अगर किसी दूसरे पौधे के पुष्प से परागकण आ जाए तो उसको इजीली यहाँ पर ग्रो करने देगा, परागनली भी यहाँ पर बनेगी। अर्थात ये क्या, ये समझ जाएगा कि भाई ये अलग तरह का आनुवंशिक पदार्थ वाला परागकण आया है, तो मुझ में विभिन्नताएं तभी आएंगी जब बाहर किसी अच्छे परागकण को, अर्थात अलग तरह के आनुवंशिक लक्षण वाले परागकण को अगर मैं अपने ऊपर उसको वृद्धि करवाऊं तो। अर्थात स्व असंगतता क्या है, ये एक प्रकार की आनुवंशिक प्रक्रिया है जिसमें अंतः प्रजनन को रोकने का कार्य किया जाता है। यह किसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर उसी पुष्प या उस पौधे के किसी अन्य पुष्प के परागकण का अंकुरण रोक देते। उदाहरण के लिए तंबाकू। इसको हमें डायग्राम के साथ इसे समझा।
फिर है विषम वर्तिकात्व या हेट्रोस्टाइली। इसमें क्या होता है कि जो वर्तिकाग्र होता है अर्थात जो स्त्री केसर होता है, कभी-कभी कुछ पुष्प में स्त्री केसर पुंकेसर से ज़्यादा लंबा होता है, ठीक है, स्त्री केसर ज़्यादा लंबा होगा और कुछ में स्त्री केसर छोटा होगा और पुंकेसर लंबा होगा। तो ऐसी स्थिति किसमें देखने को मिलती है? प्रिमरोज में। इसको हम लोग देख लेते हैं एक डायग्राम की सहायता से। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें पुंकेसर लंबा है, स्त्री केसर छोटा है, और इसमें स्त्री केसर लंबा है और पुंकेसर छोटा है। इससे क्या होगा, अगर एक हाइट में होता, अगर एक ही हाइट में होता तो इसमें स्वपरागण के अवसर बढ़ जाते, लेकिन इनकी हाइट अलग-अलग, एक की अधिक दूसरे की कम है, इसलिए इसमें स्वपरागण के चांसेस कम हो जाएंगे। क्योंकि जैसे बाय the way यहाँ पर परागकण है तो ऐसा तो होगा नहीं कि यहाँ पे इस तरह से ऊपर की तरफ ये जाए, जाहिर सी बात है अपने समानांतर ही ये गिरेगा, ठीक है। उसी तरह से ये परागकण है, अपने समानांतर अगर वर्तिकाग्र होता तो उस पर इजीली चले जाता, लेकिन वर्तिकाग्र की पोजीशन यहाँ पर अलग-अलग है। तो इस तरह से कभी-कभी अगर पुंकेसर की लंबाई ज़्यादा होती है और वर्तिकाग्र की कम, या कभी वर्तिकाग्र लंबा होता है और पुंकेसर छोटा होता है, तो इस तरह से इनकी स्थितियाँ अलग-अलग होती हैं, तो भी परपरागण को बढ़ावा मिलेगा, स्वपरागण रुकेगा। उसके बाद है हर्कोगैमी। अनेक द्विलिंगी पुष्पों में पुंकेसर तथा वर्तिकाग्र की संरचना स्वपरागण में बाधक होती है। आर्किडेसी कुल में परागकण परागपिंडों के में होते हैं, जिससे उनका स्थानांतरण केवल कीटों द्वारा संभव होता है। अर्थात ऐसी स्थितियां हो सकती है कि कुछ द्विलिंगी पुष्पों में पुंकेसर और वर्तिकाग्र की ऐसी संरचना हो जाए कि जो आपस में क्या होंगे, एक मतलब स्वपरागण में बाधक होंगे। जैसे कि आर्किडेसी में पराग पिंड के रूप में, अर्थात जो पराग का एक जो पिंड है अर्थात एक गुच्छे गुच्छे के रूप में परागकण लगे रहेंगे और वो एक कीट के द्वारा ही जा सकता है, तो जिसकी वजह से परपरागण के चांसेस बढ़ जाएंगे। फिर है छठा उन्मील्यता या चेस्मोगेमी, अर्थात जो पुष्प खिलते हैं, ठीक है, जो पुष्प खिलते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, चेस्मोगेमस फ्लावर या उन्मील्य फ्लावर कहते हैं। इनमें निश्चित रूप से परपरागण की संभावना बढ़ेगी। ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा परपरागण ही होगा, लेकिन इनमें परपरागण के अवसर बढ़ जाते हैं क्योंकि ये खिलते हैं, और जिससे कि इनका नर जनन अंग और मादा जनन अंग ओपन रहेगा। मादा जनन अंग में हो सकता है कि वर्तिकाग्र में कहीं बाहर से कोई परागकण आकर उसमें बैठ गया, तो इस तरह से इनमें पराग पर परागण के अवसर बढ़ जाएंगे। अब हम बात करते हैं पर परागण के लाभ, advantages of cross pollination. Number पहला, पर परागित पुष्पों से बनने वाले फल बड़े भारी एवं स्वादिष्ट होते हैं तथा इनके बीज की बीजों की संख्या अधिक होती है। अर्थात जो पर परागित जो पुष्प होगा इसमें बड़े फल लगेंगे, भारी संख्या में इनमें बीज लगेंगे, अर्थात बीजों की संख्या इसमें अधिक होगी और जो फल होंगे वो काफ़ी स्वादिष्ट होंगे।
दूसरा, पर परागण से उत्पन्न बीज भी बड़े होंगे, भारी होंगे, स्वस्थ एवं अच्छी नस्ल वाले होते हैं और इनसे उपज बढ़ती है। मुख्य कारण इसका क्या है कि इनमें जो विभिन्नताएं होती हैं, अर्थात जो आनुवंशिक विभिन्नताएं होती हैं, अच्छी विभिन्नताएं अगली जनरेशन में जाती हैं, जिसकी वजह से दो अलग-अलग पौधों के जो लक्षण होंगे, अच्छे लक्षण होंगे, इनके अगली पीढ़ी में प्रकट हो रहे हैं, जिसकी वजह से बीज भी अच्छे होंगे, अच्छी ज़्यादा संख्या में लगेंगे, फल बड़े होंगे और स्वादिष्ट होंगे। इन बीजों से उत्पन्न जो पौधे होंगे वो भी बड़े होंगे, क्योंकि बीज अगर अच्छे हैं तो उनमें अच्छे लक्षण की वजह से जो पौधे बनेंगे वो काफ़ी बड़े होंगे, अच्छे होंगे, अच्छी नस्ल वाले होंगे और इनमें प्रतिकूल परिस्थितियों में जीवित रहने की अपार क्षमता होगी। अगला है, पर परागण द्वारा रोग प्रतिरोधक क्षमताएं विकसित होंगी। अर्थात ऐसा हो सकता है कि दो अलग-अलग पौधे हैं और उनमें परा-, पर परागण की क्रिया हो गई। एक पौधे में अगर रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी तो जाहिर सी बात है पर परागण क्रिया संपन्न होने के बाद जो नया पौधा बनेगा उससे आगे निषेचन क्रिया के द्वारा उनमें भी वो जो रोग प्रतिरोधक जो लक्षण होगा वो उनमें प्रकट होगा और जो नई जातियां बनेंगी वो रोग प्रतिरोधी होंगे। पर परागण से आनुवंशिक पुनर्योगज द्वारा विभिन्नताएं उत्पन्न होंगी। निश्चित रूप से, क्योंकि अलग-अलग पौधों में परागण की क्रिया संपन्न हो रही, इसीलिए विभिन्नताएं इनमें अगली पीढ़ी तक जाएंगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि आनुवंशिक रूप से क्या होंगे, एक दूसरे से आ, मतलब आनुवंशिक रूप से अपने पैतृक पौधों से कुछ भिन्न होंगे। पर परागण द्वारा प्रकृति में स्वतः ये पौधों की नई जातियां उत्पन्न होंगी। अर्थात जो परपरागण क्रिया होगी इससे नए पौधे बनेंगे, क्योंकि विभिन्नताएं जाएंगी, जो कि एक तरह से देखा जाए तो ये एक जैव विकास में एक लाभदायक कदम होगा। पर परागण की कुछ हानियां भी हैं। उदाहरण के लिए नंबर पहला है, पर परागण अनिश्चित होता है, क्योंकि पर परागण बाहरी साधनों पर निर्भर होता है। अर्थात जो पर परागण होगा उसमें पर परागण में एक पौधे के परागकण दूसरे पौधे के वर्तिकाग्र पर तभी पहुंच पाएंगे जब उसके द्वारा या तो जल, वायु या कोई भी कीट पतंग या कोई जीव, जैसे हो सकता है उसमें पक्षी हो सकती है, घोंघा हो सकता है, चमगादड़ हो सकता है या मधुमक्खी हो सकती है, उनके द्वारा ही पर परागण की क्रिया संभव होती है। इसीलिए ये अनिश्चित होता है, जरूरी नहीं कि हमेशा ये सफल हो, क्योंकि दूसरे साधनों पर निर्भर होता है, इसीलिए अनिश्चित होता है। दूसरा है, परागित करने वाले साधनों के समय पर उपलब्धता न होने पर अधिकांश पुष्प परागित होने से रह जाते हैं। अर्थात जब कोई भी पौधा परागण के लिए बाहरी साधनों पर ही पूर्ण रूप से निर्भर है, तो अगर वो साधन उस समय उपस्थित नहीं है तो परपरागण का होना संभव नहीं है। इसीलिए कभी-कभी ये नहीं भी हो सकता है समय पर। तीसरा पॉइंट, परपरागण के लिए पुष्पों को दूसरे पुष्पों पर निर्भर रहना पड़ता है। अर्थात एक पुष्प के परागकोश से परागकणों को दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर तभी ले जाया जा सकता है जब कोई न कोई साधन वहां पर उपस्थित है। अर्थात एक पुष्प का परागकण, एक पुष्प का वर्तिकाग्र और दूसरे पुष्प के पराग कोश के परागकणों पर ही निर्भर है परागण के लिए, पर परागण क्रिया के द्वारा तभी संभव है जब पर परागण क्रिया तभी संभव होती है जब दो अलग अलग पुष्पों के परागकण और वर्तिकाग्र आपस में एक दूसरे के नज़दीक आते हैं, अर्थात एक पुष्प हमेशा परागण के लिए दूसरे पुष्प पर ही निर्भर होता है। नंबर चौथा है, कीटों को आकर्षित करने के लिए पुष्पों को चटकीले रंग, बड़े दल, सुगंध तथा मकरंद उत्पन्न करना पड़ता है, जिससे अधिक ऊर्जा व्यय होती है। अर्थात कीटों को आकर्षित करने के लिए काफ़ी ब्राइट जो चमकीला जो कलर होता है वो बनाना पड़ता है। जो उसमें जो पेटल्स होते हैं उनको, या दल होते हैं, दलों का आकार बड़ा होता है, ज़्यादा सुगंधित होते हैं, मकरंद या नेक्टर की ज़्यादा डिमांड होती है, मतलब उसको ज़्यादा बनाना पड़ता है, प्रोडक्शन ज़्यादा करना पड़ता है, जिसकी वजह से उसमें अधिक से अधिक ऊर्जा व्यय होगी, पौधे में अधिक से अधिक ऊर्जा पौधे को व्यय करनी पड़ेगी, जिससे कि तभी जो ये इन कारणों से ही कोई भी कीट किसी पुष्प की तरफ आकर्षित हो सकता है, और जब आकर्षित होगा तभी परागण की क्रिया संभव होगी। परपरागित बीज सदैव संकर या हाइब्रिड होते हैं। संकर का मतलब हुआ दो अलग-अलग प्रकार के जो पुष्प होते हैं उनमें अगर परागण की क्रिया होगी तो एक का आनुवंशिक पदार्थ अलग होगा, दूसरे का भी अलग होगा, तो उन दोनों को मिश्रित रूप से जो आ, जो गुण होगा, जो अगला जो जनरेशन जाएगा, जो नेक्स्ट जो जनरेशन जो जा रहा है, जो बन रहा है, उनमें दोनों के ही गुण विद्यमान होते हैं। इसीलिए जो बीज बनेगा तो उसको हाइब्रिड सीड कहेंगे या संकर बीज कहेंगे, क्योंकि दो अलग-अलग तरह के आनुवंशिक लक्षणों वाला गुण उसमें विद्यमान होगा। तो इस तरह से आज हमने परागण क्रिया के विषय में पढ़ा। परागण क्या होता है, परागण के कितने प्रकार हैं, और स्वपरागण को बाधित करने वाले जो DEVICES हैं वो क्या होते हैं, या स्वपरागण को बढ़ावा किस तरह से दिया जाता है और पर परागण को बढ़ावा देने वाले या Out Breeding Devices क्या होते हैं, उसके विषय में हमने पढ़ा। स्वपरागण और पर परागण के लाभ और हानियाँ भी हमने पढ़ी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन, अर्थात पराग कण किसी वर्तिकाग्र पर आता है तो क्या वह वहाँ पर अपना परागनली हमेशा बना लेता है या नहीं बना पाता, या इसके साथ साथ हम डबल फर्टिलाइजेशन के विषय में भी पढ़ेंगे। तो काफ़ी कुछ अगले टॉपिक में हम लोग, अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए आप इस इन वीडियोस को देखिए और इनसे नोट्स तैयार कीजिए। अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हर वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.